दोस्तों, इस विधि का इस्तेमाल करके आप अपने पौधों को तपती धूप और तेज गर्मी से सूखने से बचा सकते हैं, जो इस video में आपको बताने वाला हूँ। इस video में आपको कुछ ऐसे तरीके बताने वाला हूँ जिससे आपको बार-बार पानी देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अपने पौधे में और आपके पौधे नहीं सूखेंगे, उसकी मिट्टी नहीं सूखेगी। Hello friends, कैसे हैं आप सभी? हमारे चैनल simple home gardening पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए video में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, गर्मियां आ चुकी है। अप्रैल, मई और जून के महीने में काफ़ी ज़्यादा तेज़ धूप होती है और गर्मी भी अधिक होती है, जिससे हमारे पौधे के गमले की जो मिट्टी होती है ना, वो काफ़ी सूख जाती है, ड्राई हो जाती है। तो हमें बार-बार सुबह शाम पानी देने की ज़रूरत पड़ पड़ जाती है। इस video में आपको कुछ ऐसे तरीके बताने वाला हूं जिससे आपको बार-बार पानी देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपकी पौधे की मिट्टी नहीं सूखेगी और आपका पौधा जो है अच्छे से इस तपती धूप और तेज़ गर्मी में काफ़ी अच्छे से हरा भरा ग्रोथ करता रहेगा। सबसे पहला काम आपको ये करना है कि आपको अपने पौधे को ऊपर खुले जगह में नहीं छोड़ना है। अगर आपके पौधे खुले जगह में हैं तो आप green net ज़रूर लगा लीजिएगा। ये काफ़ी अहम चीज़ होता है। मार्केट में 50% 60% के green net आसानी से मिल जाते हैं। आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। 50-60% का मतलब ये हुआ कि 100% धूप में से सिर्फ 50% ही धूप आपके पौधे को मिलेंगे, 50% फिल्टर हो जाएंगे, नेट में छन जाएंगे। या दूसरे शब्दों में कहें तो पूरी धूप हमारे पौधों को नहीं मिलती है। green net लगाने से यही फ़ायदा होता है। नेक्स्ट सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि इस तरह से नमी बनाए रखने के लिए पौधों में mulching विधि होती है। Mulching से फ़ायदा ये होता है कि हमारे पौधे की मिट्टी नहीं सूखती है, गमले की मिट्टी जो होती है वो नहीं सूखती है, उसमें नमी बनी रहती है। तो mulching करने के लिए आप बहुत सारी चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं ऐसी चीज़ आपको बताने वाला हूँ जो आपके प्लांट में न्यूट्रिएंट का भी काम करेगा। सिर्फ ये mulching का ही काम नहीं करेगा, इसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट भी पाए जाते हैं। ऐसी चीज़ों को ही मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ mulching करने के लिए, जिससे पौधों को फर्टिलाइज़र भी मिलता रहे और mulching का भी काम करता रहे जब उसमें हम पानी देते रहें। तो इस तरह से पौधे के गमले में नमी बनाए रखने के लिए आप इन सारी चीज़ों से mulching कर सकते हैं। सबसे दोस्तों, सबसे पहला चीज़ जो है ये सूखी हुई पत्तियां हैं। आपके गार्डन में अगर इस तरह की सूखी हुई पत्तियां हैं तो आप उसे इकट्ठा करके इस तरह से अपने गमले में mulching कर सकते हैं। इससे आपके पौधे की मिट्टी नहीं सूखेगी और जो सूखी पत्तियां होती है उसमें बहुत सारे कार्बनिक पदार्थ होते हैं और ये ब्राउन जो कंपोस्ट मटेरियल भी होता है, तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, कार्बन भी पाए जाते हैं। तो आप पत्तियों से mulching कर सकते हैं। नेक्स्ट, अगर आपके पास मूंगफली के छिलके हैं तो मूंगफली के छिलके का भी इस्तेमाल आप mulching में कर सकते हैं। इसमें कार्बन और एनपीके यानी नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम पाए जाते हैं, जो काफ़ी हद तक एनपीके की ज़रूरतों को पूरा करता है। तो इस तरह से आप मूंगफली के छिलके से भी अपने पौधों की mulching कर सकते हैं, इसे गमले में बिछा सकते हैं। इससे, इसमें जब धूप पड़ेगी तो आपकी नीचे की मिट्टी नहीं सूखेगा, आपका प्लांट जो है वो अच्छे से ग्रोथ करता रहेगा। तीसरा जो मटेरियल मैं यूज कर रहा हूँ ये बकरी की खाद है, जिसे हम गोट मैन्योर कहते हैं। ये बिल्कुल गोलाकार फॉर्म में पाया जाता है, ये बिल्कुल सूखा मैंने लिया हुआ है। तो इससे भी आप अपने पौधे के गमले में mulching कर सकते हैं। इसमें भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट पाए जाते हैं, जैसे नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम। तो जब इसमें हम पौधे में पानी देंगे तो धीरे-धीरे हमारे पौधों को भी इसमें जो भी मटेरियल न्यूट्रिएंट है वो मिलते रहेंगे। तो इससे दो फायदा होगा, एक तो mulching हमने कर दिया जिससे पौधे की मिट्टी नहीं सूखेगी और ये खाद का भी काम करेगा। अगर आपके पास rice husk है, जिसे धान का भूसा कहा जाता है, जिससे चावल निकालने के बाद जो वेस्ट मटेरियल बचता है, इसका भी इस्तेमाल आप पौधों की mulching के लिए कर सकते हैं। इसमें मैग्नीशियम, फास्फोरस, पोटेशियम, कैल्शियम पाए जाते हैं और बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट भी पाए जाते हैं। तो इससे भी पौधों में आप mulching कर सकते हैं, इसका इस्तेमाल भी mulching के लिए कर सकते हैं। नेक्स्ट जो चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये लकड़ी की बुरादा है। लकड़ी का जो मटेरियल है जो पाउडर फॉर्म में होता है, इससे भी आप mulching कर सकते हैं। लेकिन आप नई लकड़ी का बुरादा का यूज नहीं कीजिएगा। ये बिल्कुल एक साल पुराना है, जिसे मैंने ऐसे ही खुले स्थान पर छोड़ दिया था और ये काफ़ी पुराना होने के बाद इसमें लगभग डिकम्पोस्ट सा हो गया है, तो इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप नई लकड़ी का बुरादा का यूज नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपके प्लांट में कुछ फंगस की समस्याएं हो सकती है, क्योंकि वो डिकम्पोस्ट नहीं हुआ होता है। तो इसके बाद आप किचन से निकलने वाले किचन वेस्ट से भी आप अपने गमले में mulching कर सकते हैं। इसमें भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट पाए जाते हैं, जैसे केले के सूखे छिलके हों, प्याज के छिलके हों, कुछ मुरिंगे के छिलके यानी ड्रम स्टिक जिसे कहा जाता है, उसकी भी फली, सूखी भी फली को मैंने लिया है, उससे भी मैंने mulching किया है। इन सारी चीज़ों में बहुत सारे micro nutrient, nitrogen, phosphorus, potassium पाए जाते हैं, जो हमारे पौधों को काफ़ी लाभ पहुंचाएंगे और पौधों की जो मिट्टी है उसे सूखने भी नहीं देंगे दोस्तों। तो इन सारी चीज़ों से हम mulching करके इन तेज़ धूप और गर्मियों से अपने पौधों को बचा सकते हैं। ये छोटी सी जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को एक लाइक और हमारे चैनल simple home gardening को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।